नमस्कार दोस्तों आप देख रहे हैं रिपोर्ट अंडिया गुजरात में नर्मदा नदी के तट पर इछले साल तयार हुई दुनिया की सबसे उची प्रतिमा स्टेच्यो आफ यूनिटी के बाद अब राजिस्तान में इस साल दुनिया की सबसे उची भगवान सिव की प्रतिमा तैयार की जा रही है राजिस्तान के नाथ द्वारा में 351 फीट उची सिव प्रतिमा का निर्मान जारी है पहले इस प्रतिमा के मार्च तक बनने की संभावना जिताए गई थी लेकिन यह पूरी नहीं हुपाई और अब कहा जा रहा है अगस्ते तक यह प्रतिमा बनकर तैयार हो जाएगी तैयार होने के बाद यह सिव मूर्ती 20 किलोमीटर दूर से दिखाई देगी यह प्रतिमार रात को भी दिखाई दे इसके लिए अमेरिका से विसेस लाइट्स मंगवाई गई है मिराज गुर्प की ओर से उदैपूर से 50 किलोमीटर दूर जैपूर मार्ग पर नाथ द्वारा की गड़े स्टेकरी पर यह मूर्ती तैयार की जा रही है गड़े स्टेकरी पर 6,75,000 वर्ग फीट छेत्र में से 27,000 वर्ग फीट छेत्र में यह सिव मूर्दी बनाई जा रही है एक लाख वर्ग फीट छेत्र में हर्बल गार्डन तैयार कराये जा रहा है बाकी छेत्र में पार्किंग एवं विभिन्ली गार्डन तैयार कराए जा रहे हैं इस मूर्ति का निर्माण पिलानी मूल के विख्यात मूर्तिकार नरेश वर्मा और उनके पिता मातूराम कर रहे हैं यह दोनों इससे पहले विख्यकी सबसे उची हनुमान मूर्ति का निर्माण कर चुके हैं इसके मूर्तिकार नरेश वर्मा ने बताये कि मूर्ति के निर्माण में अमेरिका स्थित स्टेच्यू आफ लीबर्टी की तकनीक अपनाई जा रही है ताकि बड़े से बड़े भुकम्त में भी मूर्ति को कोई नुकसान नहीं पहुचे मूर्ति में भगवान सिफ ध्यान और आराम की मुद्रा में है 351 फीट उची मूर्ति में पर्यटकों की स्वीधा के लिए 4 लिफ्ट और 3 सीडियों की विवस्ता की गई है पर्यटक 280 फीट की उचाई तक जा सकेंगे मूर्ति 20 किलो मीटर की दूरी परिस्तित कांतुरोली फ्लाई ओवर से दिखाई दे सकेगी मूर्ति की कुल उचाई 351 फीट है मूर्ति में भगवान सिफ का चहरा 70 फीट उचा है और 315 फीट उचा सिफजी का तिरसूल है अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर और सबस्क्राइब करना ना भूले रिपोर्ट छनिया की खबर